हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं बनाने जा रही हूँ pav bhaji. ये देखने में जितनी अच्छी लग रही है और खाने में बहुत टेस्टी है। मेरे पाव बहुत सॉफ्ट और मसालेदार बने हैं। मैं आपको एक बाइट तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये कितनी अच्छी लग रही है, ये बहुत टेस्टी बनी है। तो देखते हैं हम इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले मैंने एक कटोरी मटर, चार आलू, एक चुकंदर, दो टमाटर और दो गाजर ले ली है। अब मैं इसे कट कर लूँगी। मैंने आलू और गाजर को थोड़ा मोटा ही काट लिया है। अब मैं एक कुकर में एक कड़छी ऑयल डालूँगी, थोड़ा सा जीरा डाल दूँगी और इसे थोड़ा भून के अपने आलू और गाजर भी डाल दूँगी। इसे मिक्स कर लेते हैं। साथ ही मैंने अपने टमाटर और चुकंदर को भी काट लिया है, मैं वो भी इसमें ऐड कर दूँगी। साथ में मैं एक कटोरी मटर भी डाल देती हूँ। थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डालकर मैं इसको मिक्स करके डेढ़ कटोरी पानी डाल दूँगी। अब मैं इसको ढक्कन लगाकर मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच सीटी लगवा लूँगी। इसके मसाले के लिए मैंने बारीक कटे हुए प्याज, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और टमाटर ले लिए हैं चॉप किए हुए, और साथ में मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट भी ले लिया है। अब मैं एक कढ़ाई में एक कड़छी ऑयल डाल दूँगी, इसमें थोड़ा सा बटर डाल दूँगी। हमें इसे ज़्यादा गर्म नहीं करना है। साथ ही हम इसमें कटी हुई अपनी शिमला मिर्च भी डाल देंगे, थोड़ा सा भून लेंगे। साथ ही हम इसमें अपने कटे हुए प्याज भी डाल देंगे, इसे भी चला लेते हैं। इसे बहुत ज़्यादा हमने कलर नहीं देना है, बस इसका पानी सूख जाए तब तक ही भूनना है। देखिए फ्रेंड्स, ये भुन चुके हैं, इसके बटर और ऑयल भी अलग हो चुका है। अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी और इसे भी भून लूँगी साथ में। साथ ही हम मसाले डाल देते हैं, जिसमें मैंने नमक, मिर्च, हल्दी, सूखा धनिया और थोड़ी कसूरी मेथी डाल दी है। और अब मैं इसमें अपने चॉप किए हुए टमाटर डाल दूँगी, इसे भी अच्छे से भून लेंगे। साथ में मैंने एक चम्मच pav bhaji मसाला डाल दिया है और अच्छे से भून लेंगे। हमारी विसल्स आ चुकी हैं, हमारा मसाला भी रेडी है, हमारी सब्ज़ी भी अच्छे से गल चुकी है। अब हम इसे मैशर की मदद से अच्छे से मैश कर लेंगे और जो हमारी भाजी है वो अब हम अपने मसाले में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे।
इसमें मैं आधा नींबू भी डाल देती हूँ और एक कटोरी पानी डाल दूँगी, क्योंकि इसे हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है और अच्छे से भून लेंगे। अब हम अपने पाव रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने एक तवा गरम कर लिया है। अब मैं इस पर बटर, थोड़ा सा पानी का छींटा और थोड़े से धनिया डाल दूँगी और एक चम्मच जो हमने भाजी बनाई है वो भी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करके इसको तवे पे फैला दूँगी। अब मैं इस पे अपने पाव अच्छे से सेक लेती हूँ। अच्छे से उलट पलट करके अच्छे से सेक के हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मेरी भाजी कितनी अच्छी लग रही है। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ इसको लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.